हेलो फ्रेंड्स स्वागा था दोस्तों एक बार फिट से आपके अपने यूटूब चैनल टी यल मेडिक पर तो दोस्तों आज हम बात करेंगे जोइन पेन के बारे में यानि की जोडों के दर्द के बारे में बहुत सी बार देखा गया है कि ये उमर दराज लोगों में चादा देखा गया है यानि जोडों के दर्द की समस्या देखी गई है लेकिन आज कल के खान पान को देखते हुए रहन सान को देखते हुए ये समस्या किसी भी उमर के लोगों में हो जाती है मेरे पास भी ऐसे पेसेंट आते हैं जिनकी उम्र नहीं होती है लेकिन जुएंट पेन उनको परिसान करता है यानि जुएंट पेन उन्हें रहता है कई बार इन गुटनों में कट-कट की आवाज आती है या कहीं पर आप बैठे हैं इस्थिर तो आपको उठने के लिए सहारे की जरूरत होती है तो उन सभी के लिए मैं बता देता हूँ आपके लिए एक ऐसा जबर्जस्त नुस्का है जिसे आप इस्तमाल करके अपने दर्द को दो से तीन दिन में खतम कर सकते है जानी आप दो से तीन दिन इस्तमाल करेंगे और आपका दर्द खतम होता चला जाएगा मैं ज्यादा बड़ी बात नहीं करता हूँ जो लोग कहते हैं कि बस एक हफ़ते ले लिया और आपकी समस्या जड़ से खतम हो गई पर ऐसा नहीं है दवाई है तो आपको लेनी भी पड़ेगी अगर दर्द आपको 20 साल पुराना है तो लोग सोंचते हैं कि हफ़ते बर खाओ और ठीक हो जाओ तो ऐसा नहीं होता है पर वेदिक उपचार है देसी उपचार है और इसका रिजल्ट एंडेट 1% होता है और इसका आपको कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है सबसे पहले ज़रूर ही होता है कि ये होता क्यों है इसके बहुत सारे कारां हो सकते है यूरिक एसिट भी इसका कारां हो सकता है कैलसियम की कमी भी हो सकती है अधिकतर अगर हमें जॉइंट पेन होता है और हम किसी डांक्टर के पास जाते हैं एलोपैथिक मेडिसिन लेते हैं तो वो उसमें अधिकतर कैलसियम देते हैं और ज्यादा कैलसियम आपके लिए खतरनाक हो सकता है क्योंकि ज्यादा कैलसियम लेते हैं तो आपको किड्नी स्टोन होने का खत्रा बढ़ जाता है तो इसके लिए मैं सीदे उपचार की तरफ चलता हूँ जादा बाते ना करते हुए इसमें केवल दो चीजें लेनी है तो जो मैं आपको बता रहा हूँ दिखा भी दे रहा हूँ जिससे की आपको ये आसानी से पहचान में आ जाएं और आपको मिल जाएं ये कहीं भी मिल जाएंगी किसी भी पंसारी या जड़ी वूटी की दुकान में आपको मिल जाएंगी तो इसके लिए सबसे पहले आपको लेना है गोंद कुंदरू पिक उपर लगी है आप उसे देख सकते हैं इसको हम सलाखी के नाम से भी जानते हैं आसानी से मिल जाएगी और आपको दूसरी चीज जो लेनी है वो सुद्ध गुगल होती है ये भी आसानी से मिल जाती है अब इन दोनों को बराबर लेना है इनकी मात्रा दोनों की बराबर रखनी है अगर आप 100 ग्राम ले रहे हैं तो दोनों को 100-100 ग्राम ले ले पीस कर दोनों को बारिक पौडर बना ले एक जगा मिक्स कर ले दोनों को और एक एक चम्मच सुबा साम खाना खाने के पहले या खाना खाने के बाद दूद के साथ ले लें बस दूसरे से तीसरे दिन लेंगे तो आपका दर्द जो है वो खतम होता चला जाएगा बाकी 15 से 20 दिन या महीने भर भी इसे आप ले सकते हैं कोई दिक्त नहीं होगी अगर आपके घुटनों में कट-कट की आवाज आती है यानि कैल्सियम कम है तो उसकी पूर्टी भी ये करेगा जोइन पेन किसी भी तरीके का दर्द हो कितना भी पुराना दर्द हो थोड़ा समय लग सकता है लेकिन आपकी जो परिसानी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी बाकि अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक, सेर और चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह की नॉलेजवल वीडियो आती रहेंगी जो आपके लिए हेल्प फूल होंगी थैंक्यू